नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मत्स्य पुराण के अनुसार मनुष्य को अपने गृह का निर्माण वास्तु के नियमों के आधार पर ही करना चाहिए। भगवान शिव जी के जटाओं से गिरे श्वेत बिंदु से वास्तु पुरुष की उत्पत्ति हुई है। अतः इस समस्त संसार के भवनों में वास्तु पुरुष विद्यमान है। वास्तु पुरुष को संतुष्ट करने हेतु वास्तु शांति की जाती है। विविध प्रकार के वृक्ष लगाकर वास्तु दोषों को नष्ट किया जाता है। किंतु मनुष्यों द्वारा जाने अनजाने में पाप हो जाने पर देवता प्रसन्न हो जाते हैं और मनुष्य के भवन पर विविध प्रकार के उत्पात प्रारंभ हो जाते हैं। जैसे घर पर बिजली गिरना, वृक्षों का अचानक से सूख जाना, अचानक ही घर के समक्ष जल का ठहराव होना, घर के सामने अशुभ और अमंगलकारी वृक्षों का उग जाना, ये सभी उत्पात मनुष्य के जीवन में कष्ट लेकर आते हैं। वास्तुशास्त्र में घर के समक्ष कौन से वृक्ष होने चाहिए और कौन से नहीं, इस विषय में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। कुछ वृक्षों को घर के पास लगाना बहुत ही अशुभ होता है। यदि ये वृक्ष अपने आप ही घर के समक्ष प्रकट हो जाए तो इसे भयंकर उत्पात ही समझना चाहिए। ये वृक्ष धन संपत्ति का नाश करने वाले, रोग एवं बीमारियों को उत्पन्न करने वाले तथा मृत्यु सूचक भी होते हैं। अतः इन वृक्षों के प्रकट होते ही इन्हें तुरंत उखाड़ कर फेंक देना चाहिए। इस प्रकार के अशुभ वृक्ष जब रुदन करते हैं तो विविध प्रकार की प्राण घातक व्याधियां एवं रोग फैलाते हैं। इन वृक्षों के हंसने पर घर पर संकट आ जाता है। इन वृक्षों की शाखाएं अपने आप ही टूटकर गिरने पर वाद विवाद एवं क्लेश होता है। असमय में ही ये वृक्ष घर के सामने फूलने लगे तो बालकों की मृत्यु के सूचक होते हैं। इन वृक्षों से दूध गिरने पर विनाश की स्थिति उत्पन्न होती है। इन वृक्षों से तेल निकलने पर दरिद्रता का सामना करना पड़ता है। किसी भी रोग के बिना अचानक ही इन वृक्षों के सूख जाने पर धन धान्य नष्ट हो जाता है। इन वृक्षों के फलों में कीड़े लगने पर अथवा फूलों में विकार उत्पन्न होने पर गृह स्वामी को दुख भोगने पड़ते हैं। इस प्रकार से इन वृक्षों में उपद्रव के लक्षण दिखाई देने पर इन्हें तुरंत ही उखाड़ कर फेंक देना चाहिए, अन्यथा ये अत्यंत दुखदायी फल प्रदान करते हैं। तो आइए जान लेते हैं वास्तुशास्त्र के अनुसार हमारे घर के लिए कौन से पेड़ पौधे शुभ होते हैं और कौन से पेड़ पौधे अशुभ फलदायक होते हैं। साथ ही यह भी जानना आवश्यक है कि कौन सा वृक्ष घर की किस दिशा में होना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी रहस्यमय जानकारी वाले वीडियो देखने को मिल सके। साथ ही वीडियो को लाइक करना ना भूले। सबसे पहला है बेर का पेड़। जिस घर अथवा भवन की सीमा में बेर का पेड़ लगा होता है, उस घर में रहने वाले लोगों की अन्य लोगों के साथ शत्रुता बनी रहती है एवं वे सदा ही शत्रुओं से परेशान रहते हैं। बेर के पेड़ का अपने आप उग जाना भी अशुभ फलदायक होता है।
दूसरी बात, किसी भी प्रकार के मरुस्थलीय पौधे का रोपण तथा पोषण भवन की सीमा में कदापि नहीं करना चाहिए। इस प्रकार का पौधा यदि घर में लगाया जाए तो तनाव में वृद्धि होती है, परिवार के सदस्यों के संबंधों में कड़वाहट बनी रहती है। यदि ये मरुस्थलीय पौधे अपने आप ही घर के सामने प्रकट होते हैं तो परिवार के सदस्य एक दूसरे के साथ भीषण युद्ध करते हैं अथवा एक दूसरे के प्राण के भूखे बन जाते हैं। तीसरी बात, घर के अग्नेय कोण एवं नैऋत्य कोण में वृक्षों को लगाना शुभ माना नहीं जाता। इन दिशाओं में यदि कोई वृक्ष अपने आप ही उग जाता है तो उसे तुरंत ही तोड़कर निकाल देना चाहिए, क्योंकि ये वृक्ष कई प्रकार की परेशानियां खड़ी कर सकते हैं। चौथी बात, घर की सीमा में बांस का पौधा कभी लगाना नहीं चाहिए। आजकल कई लोग बांस का पौधा घर की सीमा में लगाने की सलाह देते हैं, लेकिन शास्त्रों में इसे अशुभ फलदायक माना गया है। पांचवी बात, बादाम का वृक्ष घर के दक्षिण या पश्चिम दिशा में लगाना चाहिए, क्योंकि ये पिरामिड के आकार के होते हैं। घर के अंदर कांटेदार अथवा दूध वाले पौधे कभी लगाने नहीं चाहिए। यदि घर के सामने कोई दूध वाला पौधा अपने आप ही उग जाता है तो ये बहुत ही अशुभ फलदायक होता है। यदि घर के सामने ऐसा कोई पौधा अचानक से उग जाता है तो उसे फूल एवं फल लगने से पहले ही उखाड़ कर फेंक देना चाहिए, अन्यथा यह भयंकर दुर्घटना के कारक होते हैं। वास्तुशास्त्र कहता है, बड़े तथा घने वृक्ष भुवन के बिल्कुल पास नहीं होने चाहिए, क्योंकि उनकी जड़ें भवन को क्षति पहुंचा सकती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार अगर पीपल का वृक्ष भवन की पूर्व दिशा में हो अथवा भवन की पूर्व दिशा में अपने आप ही उग जाता है तो घर में भय एवं निर्धनता व्याप्त हो सकती है। यदि घर की पश्चिम दिशा में वट वृक्ष हो तो इसे अशुभ माना गया है। घर के अग्नेय कोण में पीपल, पाकड़ या गुलर का पेड़ अपने आप ही उग जाना पीड़ादायक व मृत्यु तुल्य कष्ट देता है। यदि घर की दक्षिण दिशा में तुलसी का पौधा अपने आप उग जाए तो कठोर यातनाएं सहन करनी पड़ सकती है। यदि किसी फलहीन वृक्ष की छाया भवन पर पड़ती है तो अनेकों रोगों का सामना करना पड़ता है और साथ ही अनेक विपदाएं भी परेशान करती रहती है। इसलिए जिन वृक्षों को फल नहीं लगते हैं उन्हें घर से दूर ही लगाना चाहिए। उनकी छाया घर के ऊपर पड़ने नहीं देनी चाहिए। घर के वायव्य कोण में नीम के वृक्ष का अपने आप उग जाना बहुत ही शुभ माना गया है। इससे उस भवन में रहने वाले सदस्यों का स्वास्थ्य सदैव ही अच्छा रहता है और उस घर में कभी भी किसी भी प्रकार की कष्टदायक बीमारी का प्रवेश नहीं होता है। यदि घर के सीमा में बेल का वृक्ष अपने आप ही उग जाता है तो इसे बहुत ही शुभ माना गया है। ये भगवान शिव जी का परम प्रिय वृक्ष होता है। जिस घर में ये अपने आप उग जाता है वहां पर धन संपदा की देवी माँ लक्ष्मी पीढ़ियों तक वास करती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार बबुल के वृक्ष का घर के पास होना बहुत ही अशुभ फलदायक होता है। यदि यह वृक्ष अपने आप ही घर के पास उग जाए तो इसे तुरंत उखाड़ कर फेंक देना चाहिए। बबुल के वृक्ष का घर के पास उगना उस घर के विनाश की ओर संकेत देता है। एरंडी का पौधा वास्तु की दृष्टि से घर के समक्ष एरंडी के पौधे का होना बहुत ही अशुभ माना गया है। यदि यह पौधा घर में होगा तो घर में निवास करने वाले लोगों के कार्यों में बाधाएं उत्पन्न होती रहेगी। वास्तु के अनुसार सीताफल का पौधा भी घर की सीमा में नहीं होना चाहिए, यह अशुभ होता है। लेकिन यदि यह घर की सीमा में स्वतः उग जाए तो इसे काटना नहीं चाहिए, बल्कि घर की सीमा में एक आंवले का तथा एक फल देने वाला अनार का पौधा लगा देना चाहिए। इससे सीताफल के पौधे का अशुभ प्रभाव नष्ट हो जाता है। आंवले का पौधा वास्तु की दृष्टि से आंवले के वृक्ष का घर अथवा प्रतिष्ठान की सीमा में होना शुभ होता है। इस वृक्ष को यदि भवन के सामने लगाया जाए तो अन्य अशुभ वृक्षों के प्रभाव कम हो जाते हैं। आखिरी और अंतिम महत्वपूर्ण बात, यदि आपके घर के सामने अशुभ वृक्ष पहले से ही मौजूद है, यदि उन्हें काटना संभव ना हो तो उसके लिए अन्य शुभदायक वृक्षों को लगा देना चाहिए। ऐसा करने से उसके दोष दूर हो जाते हैं। लेकिन ध्यान रहे, कैक्टस के पौधों को घर के आसपास भूल से भी नहीं लगाना चाहिए। इनके वास्तु दोष किसी भी प्रकार से नष्ट नहीं किए जा सकते हैं। अतः इन मरुस्थलीय पौधों को घर से उखाड़ कर फेंक देना ही बेहतर होता है। तो इस प्रकार से हमारे वास्तुशास्त्र में घर के पास लगाए जाने वाले पेड़ पौधों के विषय में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जय shri Krishna, जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।